तो hello friend, इस video को last tak ज़रूर देखिए। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, यहाँ पे हमने आम लिया है इतना सारा, और इस आम को हमने क्या किया है, काट लिया है। काट के और दो घंटे के लिए, एक दो घंटे के लिए पानी में भिगो के रख दिया था फूलने के लिए। तो फिर एक दो घंटे के बाद पानी में से निकाल के उसके बाद हमने धूप में सुखा लिया है। धूप में सुखाने के बाद इसका जितना भी पानी, इसमें पानी का नमी नहीं होना चाहिए। तो आधा एक घंटा आप धूप में सुखा सकते हैं इसको। और धूप नहीं है तो ठंडा में भी आप इसको पसार के और इसका पानी सुखा के तब हम इसमें मसाला डालेंगे। ये देखिए मसाला हमने नमक डाला है, हमने आधा किलो का एक पैकेट नमक लिया था, और नमक हमने आधा पैकेट डाल दिया है achar में। उसके बाद हल्दी लिया है, हल्दी डाल दिया है। और यहाँ पे मुझे आलस लग रहा था ना करछुल लाने में, तो मैंने हाथ से ही मिला दिया है। आप करछुल से करना, मेरे हाथ में बहुत लग रहा था तो मैंने हैंड वॉश किया। तो इसको हमने क्या किया, दो तीन दिन तक छोड़ दिया इसको, ऐसे ही बीच बीच में चलाते रहे थे। तो दो तीन दिन के बाद इस लेवल पे आ गया है इतना। तो इसको धूप में रखना है। धूप में रखने के बाद ये achar दो तीन के बाद, उसके बाद हम यहाँ पे मसाला बनाएंगे। ये दे है तोड़े, काला सरसों है तो हमने उसका पेस्ट बना लिया है मिक्सर में पीस के। मिक्सर में पीस के पाउडर बना लीजिए, या फिर कूटने वाला जो रहता है उसके कूटने के बाद वो कूट के बना सकते हैं इसका पाउडर। तो यहाँ पे हमने वही वाला लिया है, सरसों का पकाला सरसों का पाउडर, उसके बाद हल्दी पाउडर, धनिया, मिर्ची मैंने अपने हिसाब से लिया है, आ, आ, मतलब एक एक ढक्कन लिया है मैं, एक ढक्कन मिर्ची का और दो धनिया का और दो तीन चम्मच हल्दी लिया था। इसको पानी डाल के हम इसको मिक्स करके इसको हम उबालेंगे। मतलब इस मसाला को जैसे हम मसाला बनाते हैं ना, खदकाते हैं, खदकाना बोलते हैं गांव में, तो इसको हम खदका देंगे। ये देखिए इसमें से इसमें से बुलबुला आने लगा है। तो हम क्या करेंगे, इसको बंद कर देंगे गैस को और इसको ठंडा होने देंगे। ये ठंडा हो जाएगा ना तो हम इसमें डालेंगे पाँच फोरन। ये पाँच फोरन तो सब लोग जानते हैं, पांच चीज़ों से बना होता है। तो इस पाँच फोरन डालेंगे। इसके बाद यहाँ पे ठंडा हो चुका है तो हम इसमें डाल देते हैं ये मसाला। ये देखिए इसमें पानी, थोड़ा सा पानी हमने रखा है, इसमें इतना ही पानी था। ये पानी फेंकना, ये पानी बहुत ही काम का था। तो ये देखिए मैंने थोड़ा सा पानी रखा था, थोड़ा सा पानी था ही इसमें, तो हमने पानी इसी में छोड़ दिया है। अगर आप के achar में अगर ज़्यादा पानी रहे तो आप पानी को थोड़ा सा हटा भी सकते हैं, फेंक सकते हैं। तो मैं इसको फेंकूँगी क्योंकि इसमें बहुत सारा नमक रहता है, हल्दी रहता है, तो इसका स्वाद इसमें से ख़त्म हो जाएगा। तो यहाँ पे हमने मसाला डाल के मिक्स कर लिया है। इसमें नमक हमने थोड़ा सा और डाला है, मुझे नमक कम लग रहा था तो मैंने मसाला डालने के टाइम नमक डाला था। उसके बाद हम धूप में इसको छोड़ देंगे दो तीन दिन के लिए।
तो धूप में इसको हमने सुखा लिया है मसाला को। बीच बीच में चलाते रहेंगे, आधा घंटा एक घंटा के बाद चलाते चलाते ये अपने आप सूख जाएगा। उसके बाद हमने क्या किया है, तेल गरम कर लिया है, सरसों का तेल लिया है, तेल हमने गरम कर लिया है, तेल को भी ठंडा कर लिया है। ठंडा करके उसके बाद हम यहाँ पे achar में डाल देते हैं। achar को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं। एक और चीज़ मैं दिखाती हूँ एग्जाम्पल के तौर पे, ये देखिए ये ये achar, ये मेरा पुराना achar है, अगले साल का है, तो मैं इसको भी एग्जाम्पल के तौर पे मैं खोल के दिखाती हूँ कि कैसा है, इसी तरीके से बना हुआ achar. तो ये देखिए खाने में कितना अच्छा लग रहा है ना, आप इसको मतलब ये नहीं कर सकते। अब मैं एक और चीज़ बताऊंगी कि जैसे हम लेडीज़ ना ये होते हैं, जैसे कि हम एम सी महीना का होते हैं, पीरियड होते हैं, तो उस टाइम आप achar मत बनाना, क्योंकि उस टाइम अगर achar बनाएंगे ना तो आपका achar ख़राब हो जाएगा, कुछ मतलब अच्छा बनेगा ही नहीं। और नहीं हमारे दादी मतलब सास ये सब बोलती है कि achar को छूना ही नहीं चाहिए, जैसे खाने के लिए भी लेते हैं ना तो हाथ से नहीं चम्मच से निकालना चाहिए खाने के लिए उस टाइम में, जैसे हम पीरियड होते हैं उस टाइम में। तो बहुत सारा जैसे कि हम खेत में कुछ बिया लगाते हैं, कोई चीज़ का बीज रखते हैं, तो मतलब महीनवारी के समय वो चीज़ को नहीं छुआ जाता है, नहीं तो ख़राब हो जाता है, नहीं जलमता है। तो मैं इसको स्टोर करके रख लेती हूँ। ये पुराना वाला है तो पुराना वाला को तो हम खाएंगे, ये नया वाला है तो नया वाला के दो तीन महीना छोड़ देंगे इसको। दो तीन महीना के बाद ये खाने के लायक होगा। इसे भी खा सकते हैं, लेकिन अभी उतना नहीं पिघला है। तो इसको देखिए हमने स्टोर करके रख दिया है। और हम लोग यहाँ पे ना पाँच किलो दस किलो बनाया जाता है, जैसे कि आंधी तूफ़ान आता है तो आंधी तूफ़ान में हम लोग का घर का जो मतलब गाछी जो है तो वो बोले आम बहुत गिरता है, तो उसी आम को हम लोग पाँच किलो दस किलो एक ही बार बना लेते हैं और स्टोर करके रख लेते हैं। तो इस तरीके से आप ज़रूर बना के ट्राई करिएगा अपने घर पे, मतलब घर पे ना, घर पे तो रहते ही हैं, मतलब अपने घर में ज़रूर ट्राई करिएगा। ये बहुत ही अच्छा recipe है, बहुत ही अच्छा से खाने में लगता है। तो हम लोग तो ऐसे ही बना के रखते हैं, चार डिब्बा पाँच डिब्बा, और हर गांव-गांव में हम लोग का ये achar मतलब मांगेगा। गांव से भी फ़ोन करेगा तो थोड़ा achar भेज देना, थोड़ा वो कहेंगे थोड़ा achar भेज देना, तो इस तरीके से होता है, बहुत अच्छा लगता है। ये recipe ज़रूर बना के ट्राई करिएगा आप लोग। और यहाँ पे मैं बना रही हूँ, आज ना बारिश हुआ था तो मैं ये ये achar का recipe तो कल मैंने बनाई थी, और ये बारिश मतलब हुआ था ना तो मैं आज कुछ बनाई हूँ बारिश से चाय के साथ। ये देखिए यहाँ पे मैं ब्रेड पकौड़ा, आलू के पकौड़ा, आलू का बचका या तरुआ जो भी बोल सकते हैं, तो वो हम लोग चाय के साथ सुबह सुबह नाश्ता में ये खाएंगे। और उसके बाद मैं यहाँ पे भुजिया बना रही थी, दाल चावल भुजिया, मतलब खाना लंच जो समझिए। तो ये देखिए बारिश से हुआ था सुबह में, तो बारिश के मौसम में ऐसा चीज़ खाने के लिए ज़्यादा मतलब मन करता है ना, ज़्यादा अच्छा लगता है। अब मेरा मानसी को भी देख लीजिए, मानसी कहाँ इधर उधर बुल टहल रही है।
और उसके बाद हाय फ्रेंड, मैं बोल रही हूँ आयुष, ये सारा वीडियो ना आयुष का काम है। आयुष को मैंने मोबाइल दिया था तो आयुष ना पूरे पता नहीं कहाँ कहाँ घूम घूम के मुझे बताए बिना कहाँ कहाँ घूम घूम के ये वीडियो सब बना दिया है। तो मैं सोची कि अगर वीडियो बनेगा तो मैं इसमें डाल भी देती हूँ। तो यहाँ पे मेरे सास खा रही है, मतलब वही जो पकौड़ा से बनाई थी, यहाँ पे मेरे ससुर है, तो ये सब लोग नाश्ता कर रहे हैं। तो इस टाइम सब चाय पकौड़ा ये सब हम लोग सुबह के टाइम में किए थे। और ये कोई होगा मेरे गांव का, तो वो लोग को कोई बातचीत कर रहे थे। और यहाँ पे मनसी अपना खा रही है, इधर उधर घूम फिर के कर रही है दादा दादी के साथ। तो ये है मेरे ससुर जी, आयुष का काम है सब वीडियो बनाना। और उसके बाद हम दिखाते हैं अपना मेहंदी। तो कल है VAT savitri, ये वीडियो तो VAT savitri के दिन ही पहुंचेगा। तो VAT savitri का के लिए तैयारी मैं कर रही हूँ, तो मैंने मेहंदी लगवा लिया है। ये मेरे ननद है, चाची सास की लड़की, उसने मेहंदी लगाया है मुझे, बहुत अच्छा मेहंदी लगा लेती है। तो मैंने उतना मन से मतलब नहीं लगवाई, क्योंकि मैं <laughs> पता नहीं मेरे मन में क्या हो जाता है, मैं सोचती यार कोई है, मेरा हस्बैंड तो घर पे आई नहीं, तो मैं इतना अच्छा मेहंदी क्यों लगाऊं, ये करूँ, तो थोड़ा ये मन होता है, उदास हो जाता है। मतलब साथ में रहते हैं ना तो कुछ अलग ही बात रहता है। ऐसा मन होता है कि अरे इतना सज धज के कोई देखने वाला नहीं होगा, तो ऐसा मन होता है। चलिए कोई नहीं। तो यहाँ पे शाम का टाइम था ना, तो शाम के टाइम में बाज़ार से सब्ज़ी लाई हुई थी, तो सब्ज़ी सब मैंने निकाल दिया यहाँ पे। आ, सब्ज़ी के साथ साथ खाने के लिए भी तो आता है शाम के हाँ, बाज़ार से, जैसे कि मतलब बहुत कुछ रहता है गांव में, मतलब समोसा, चॉप, कचरी में इतने मतलब नहीं रहता बेसन, मतलब मैदा के मीठा वाला पारा या मतलब झरुआ उस टाइप पे, तो वो सब रहता है खाने के लिए, तो वो सब हम लोग खा रहे थे सब्जी को भी। तो चलिए फ्रेंड, इसी के साथ हम बाय करेंगे। तो बाय फ्रेंड, अगले वीडियो में मिलते हैं, धन्यवाद।